हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Ruchiajay और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ओट्स के नए दो फ्लेवर। ये बहुत ही टेस्टी फ्लेवर है और ये आज मेरे लिए एक सेवियर साबित हुए हैं और आपके साथ शेयर करूँगी ये कहानी कि ये क्यों सेवियर के रूप में मेरे लिए आए। एक्चुअली हुआ यूँ कि आज हम लोग अपने बगीचे में निकले और आप देखिए कि अचानक से जो मौसम गर्म हो रहा था, एक ही बारिश में बिल्कुल ठंडा हो गया। तो काफ़ी ठंडी हो गई है यहाँ पे और इस ठंडी के मौसम में कुछ healthy, कुछ टेस्टी खाने का मन कर रहा था। ये कुछ टैंगी सा खाना चाहते थे और मेरा चटपटा मसालेदार कुछ खाने का मन कर रहा था। तो अचानक से मुझे याद आया कि कुछ दिन पहले ही मैं मार्केट से नया फ्लेवर लेकर आई थी ओट्स का, तो इसे ट्राई करने का मौका मुझे मिला। तो आज मैं इसे ट्राई करने वाली हूँ। ये healthy भी है, न्यूट्रिशियस भी है। तो चलिए इसे बनाने की तैयारी करते हैं। तो ये है Quaker Oats का नया flavour mix. इसके अंदर चार सेशे हैं, जिनमें से तीन हमारे home style masala flavour mix हैं और एक जो है टैंगी टोमेटो flavour mix है। इसके पीछे इसकी रेसिपी भी दी है कि इसे आप किस तरह से बना सकते हैं और इसके अंदर आप क्या-क्या चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो चलिए इस पैकेट को हम खोलते हैं। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ इस पैकेट को बनाने में कि कैसा ये टेस्ट करेगा। दोनों ही फ्लेवर्स बहुत ही टेम्पटिंग लग रहे हैं। तो इस तरह से इसके अंदर ये देखिए home style masala flavour mix है। तो जैसे कि इस पैकेट के बाहर लिखा था कि इसके अंदर तीन home style masala flavour mix के सेशे हैं और एक टैंगी टोमेटो flavour mix का सेशे है। तो ये जो Quaker Oats का पैकेट है ये 200 ग्राम्स का है और हर एक सेशे 40 ग्राम्स के लिए यूज़ होगा, जो कि नियर अबाउट हाफ कप है। तो मैं हाफ कप लूँगी ओट्स का एक सेशे के लिए। साथ ही यहाँ पे मेरे पास कुछ कलरफुल वेजिटेबल्स है जो मैं अपने ओट्स में ऐड करूँगी, जो इसे मोर कलरफुल बनाएगा और देखने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे मैंने इन सबको थोड़ा-थोड़ा चॉप कर लिया है। साथ में मैंने यहाँ पे पीस लिए हैं, यानी कि मटर लिए हैं, बॉइल्ड मटर हैं। तो यहाँ पे मैं दोनों ही फ्लेवर्स बनाने वाली हूँ, एक सेशे होम स्टाइल मसाले का और एक टैंगी मसाले का। तो मैंने उस हिसाब से वेजिटेबल्स चॉप की हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे आधा कप ले रही हूँ ओट्स का। तो मैं आपको एक टिप बताऊंगी जिससे आप इस ओट्स को बनाएं और ट्रस्ट मी आपको ये ओट्स और भी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो पहले हम टैंगी टोमेटो फ्लेवर बनाएंगे। इसके लिए आप सबसे पहले ओट्स को ड्राई रोस्ट करें। तो हम इन ओट्स को बिना किसी घी या तेल के ड्राई रोस्ट करेंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पे हाफ मिनट के लिए हम इसको रोस्ट करेंगे। ऐसा करने से ये ओट्स जो हैं बहुत अच्छे बन के आते हैं और जो एक इसका स्टिकी सा नेचर होता है ना, वो भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो आप इसे रोस्ट कर लें और अलग से निकाल लें। सेम पैन के अंदर आप एक गिलास पानी ले लें, नियर अबाउट 260 एम एल वाटर लेंगे हम, और उसके अंदर मैं डालूँगी फ्रोज़न कॉर्न्स। तो यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून के आसपास फ्रोज़न कॉर्न्स डाले हैं। थोड़े से पीस भी डालूँगी, मटर भी डालूँगी इसके अंदर।
रेड कैप्सिकम, येलो कैप्सिकम, ये मैं वन वन स्पून डाल रही हूँ और green capsicum just for the colour. देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है इसके अंदर। तो इस पानी को मैं थोड़ा सा गर्म होने दूँगी। तो ये देखिए हमारा पानी गर्म होने लगा है। इस समय मैं इसके अंदर अपने रोस्टेड ओट्स डाल दूँगी, जो मैंने हाफ़ कप रोस्ट किए थे। साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूँगी टैंगी टोमेटो flavour mix का सैशे। बाकी हमें कुछ भी इसके अंदर नहीं डालना है, नमक वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। इस सैशे में सब कुछ है और बैलेंस्ड है। आप इसके अंदर डाल दें और इसे क्विक मिक्स कर दें। कुछ भी ऐड नहीं करना है, मसाले के अंदर सब कुछ डला हुआ है। और अब मैं इसको कवर करके मीडियम फ्लेम पे दो से ढाई मिनट के लिए कुक करने के लिए रख दूँगी। तो करीब दो से ढाई मिनट के लिए हम इसे कवर करके रख देंगे, बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पे रखेंगे इसको। ढाई मिनट हो चुके हैं। तो आप देखिए इस तरह से हमारा ये जो ओट्स है टैंगी टोमेटो फ्लेवर का, ये तैयार है और आप इसे गरम-गरम सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और देखिए कितना बढ़िया से जल्दी झटपट बन गया है ये। तो मैं इसको निकाल लेती हूँ। आप देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये। और इस मौसम में ऐसा कुछ खाने को मिल जाए तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो टेस्ट के साथ साथ ये healthy और न्यूट्रिशियस भी है। तो हमारा टैंगी टोमेटो फ्लेवर हमने बना लिया है। अब नेक्स्ट सेम प्रोसीजर हम रिपीट करेंगे। पहले हाफ कप ओट्स को हम इस तरह से रोस्ट कर लेंगे और सेम पैन के अंदर हम 260 ml water डालेंगे। तो अब हम बना रहे हैं होम स्टाइल मसाला flavour mix. तो इसे भी थोड़ा सा कलरफुल बनाने के लिए मैं इसके अंदर डाल दूँगी मटर। तो थोड़े से उबले हुए मटर मैंने इसमें डाले हैं। साथ ही मैं गाजर डाल रही हूँ इसे थोड़ा कलरफुल बनाने के लिए। और साथ ही हम इसके अंदर डाल देंगे शिमला मिर्च। तो आपके जो भी शिमला मिर्च हो आप डालें। मेरे पास यहाँ थोड़ी सी पीली शिमला मिर्च है, yellow capsicum, red capsicum and green capsicum. मैं तीनों ही इसके अंदर थोड़ी थोड़ी डाल रही हूँ। तो इसमें भी हम थोड़ा सा पानी में बॉयल आने देंगे और जैसे पानी गर्म होने लगे हम इसके अंदर अपना रोस्टेड ओट्स डाल देंगे जो हमने रोस्ट करके रखे थे वो हम इसके अंदर डाल देंगे। साथ ही एक सैशे इसके अंदर होम स्टाइल flavour mix का डाल देंगे। तो पूरा सैशे इसमें डालना है हमने, आधा कप ओट्स के लिए ये पूरा सैशे लग जाएगा। अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसे भी हम अब कवर करके मीडियम फ्लेम पे near about two to two and half minute तक के लिए कुक करेंगे। तो मैंने इसे कवर कर दिया है and will wait for two to two and half minutes. तो लगभग दो मिनट हो गए हैं, तो मैं इसे अब हटा के देखती हूँ। तो देखिए हमारे जो ओट्स हैं वो बहुत बढ़िया से बन चुके हैं और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो इसे मैं सर्व करूँगी। तो देखिए गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो आप चाहें तो बनाते हुए भी इसके अंदर आप थोड़ी सी रोस्टेड भुनी हुई मूंगफली डाल सकते हैं, वो बहुत अच्छा फ्लेवर देगी इसमें। चाहें तो आप एक नींबू का रस भी, लेमन जूस भी इसमें स्क्वीज़ कर सकते हैं।
मैं इस तरह से इसको सर्व करूँगी और ऊपर से इसे थोड़ा सा कोरिएंडर के साथ हम गार्निश करेंगे, धनिया के साथ। और थोड़ी सी रोस्टेड मूंगफली यानी कि ग्राउंडनट्स है मेरे पास, मैं उसमें डालूँगी। बहुत ही अच्छा क्रंच आएगा और बहुत टेस्टी लगेगा। तो हमारे दोनों ही फ्लेवर्स तैयार हैं और they are a saviour for me क्योंकि इस मौसम में कुछ टेस्टी खाने का मन कर रहा था, पर साथ ही साथ healthy और न्यूट्रिशियस होना चाहिए। तो इसने मेरी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी एंड ट्रस्ट मी बनाते हुए मैंने इसे टेस्ट किया है। बहुत ही टेस्टी और यमी फ्लेवर्स हैं, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इन दोनों फ्लेवर्स को। साथ ही साथ ये बहुत ही healthy option है ब्रेकफास्ट के लिए, उन लोगों के लिए जो वेट लॉस करना चाहते हैं या जिन्हें हार्ट की प्रॉब्लम है या diabetes है, तो आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिए। साथ ही इस रेसिपी को और इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.